अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध अध्यादेश 2020 को मंजूरी दे दी है। इस अध्यादेश के तहत जबरन या धोखे से धर्मांतरण कराए जाने और शादी करने पर 10 वर्ष की कैद और विभिन्न श्रेणी में पचास हजार रुपए तक जुर्माने का प्रावधान किया गया है। उत्तर प्रदेश शासन के प्रमुख सचिव विधायी अतुल श्रीवास्तव ने राज्यपाल की मंजूरी के बाद उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध अध्यादेश 2020 को अधिसूचना जारी कर दी और इसके साथ ही उत्तर प्रदेश देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने Love Jihad के खिलाफ अध्यादेश को लागू कर दिया है। मुख्यमंत्री योगी adityanath की अध्यक्षता में गत मंगलवार को कैबिनेट की बैठक में इस अध्यादेश को मंजूरी दी गई थी। इसमें विवाह के लिए छल, कपट, प्रलोभन देने या बलपूर्वक धर्मांतरण कराए जाने पर अधिकतम 10 वर्ष कारावास और जुर्माने का प्रावधान किया गया है। राज्यपाल से इस अध्यादेश को शनिवार को मंजूरी मिलने के कुछ घंटे बाद ही समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने पत्रकार वार्ता आयोजित की और कहा, जब इस अध्यादेश को विधेयक के रूप में विधानसभा में पेश किया जाएगा तो उनकी पार्टी इसका पूरी तरह विरोध करेगी। पत्रकारों के सवाल के जवाब में अखिलेश यादव ने कहा कि सपा ऐसे किसी कानून के पक्ष में नहीं है। उन्होंने कहा कि सरकार एक तरफ अंतरजातीय और अंतरधार्मिक विवाह को प्रोत्साहन दे रही है और दूसरी तरफ इस तरह का कानून बना रही है, तो यह दोहरा बर्ताव क्यों है? विशेषज्ञों का कहना है कि अध्यादेश छह माह तक प्रभावी रह सकता है और उसके बाद कानून बनाने के लिए विधानसभा में विधेयक लाना जरूरी होगा। अखिलेश यादव ने स्पष्ट कहा कि उनकी पार्टी ऐसे कानून का विरोध करेगी।
सरकार, ये मुझे आप बताइए, सरकार ही एक योजना चला रही है कि अगर आप इंटरकास्ट शादी करते हैं तो पचास हजार रुपए मिलेंगे आपको, इंटर रिलीजन शादी करते हैं तो आपको पचास हजार रुपए मिलेंगे। जब सरकार ही योजना चला रही है तो सरकार ये कानून क्यों ला रही है? और फिर आर्टिकल 21 सरकार पढ़ेगी कि नहीं पढ़ेगी? हाँ, भविष्य क्या दिखता है आपका, क्या भविष्य है बोलिए? तो सोचिए, जिस सरकार ने भविष्य खत्म कर दिया हो, लोगों के अंदर नफरत फैला रहे हो और नफरत के साथ साथ लोगों के बीच में खाई पैदा करते हो।
गौरतलब है कि पिछले दिनों उपचुनाव के दौरान मुख्यमंत्री yogi adityanath ने कहा था कि सरकार Love Jihad से निपटने के लिए एक नया कानून बनाएगी। उन्होंने जौनपुर और देवरिया की जनसभाओं को संबोधित करते हुए कहा था कि बहन बेटियों का सम्मान न करने वालों चेतावनी आपके लिए है और कहा था कि ऐसे लोग अगर नहीं सुधरे तो उनका राम नाम सत्य हो जाएगा। पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने योगी के इस बयान पर भी तंज कसा। हाल ही में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली उत्तर प्रदेश, हरियाणा और मध्य प्रदेश जैसे राज्यों की सरकारों ने कथित Love Jihad के मामलों को लेकर कानून बनाने की घोषणा की थी, जिसमें सबसे पहले उत्तर प्रदेश ने अध्यादेश लागू किया, जो शनिवार से प्रभावी हो गया। उत्तर प्रदेश राज्य विधि आयोग ने पिछले साल एक रिपोर्ट पेश की थी, जिसमें जबरन धर्मांतरण पर रोक के लिए एक नया कानून बनाने का सुझाव दिया गया था और यह अध्यादेश उसी दिशा में बढ़ाया गया कदम है।